बारिश के मौसम में ये भुट्टा बहुत ही आसानी से मिल जाता है और आप लोग कई बार उबाल करके या इसका चाट बना के फ्राई करके तो खाया ही होगा, लेकिन आज मैंने इससे बनाकर रेडी किया है चटपटे टेस्टी क्रिस्पी पकोड़े, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बनाना बस मतलब बच्चों का खेल है। बहुत आसान सी रेसिपी है ये। एक बार ज़रूर इस बरसात में आप ट्राई कीजिएगा। मैं एक जो पकोड़ा है वो तोड़ करके दिखाती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा मतलब कि सॉफ्ट है और फ्लफी है। और जो ये भुट्टे के दाने हैं ना, वो जब आते हैं ना मुँह के अंदर ये पकोड़ा खाते वक्त बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते बनाना। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल kitchen to kitchen में। यहाँ पर मैंने ले लिया है कौन एक भुट्टा यानी कि, लेकिन जब आप भुट्टा लेंगे ना इस रेसिपी के लिए तो बहुत ही मतलब होता है ना, जैसा नाखून लगाएँगे आप तो दूध बाहर आता है, जूस इसका बाहर आता है, वैसा वाला भुट्टा लेना है, ठीक है। और अब इस भुट्टे को हमें कट करना है तो कैसे कट करेंगे? चाकू से। पूरा का पूरा भुट्टा ऐसा दाना हमें नहीं चाहिए। ऐसा करने से क्या होगा, भुट्टे कट, भुट्टे के जो दाने हैं ना वो कट भी जाएँगे और आपको अलग से इसे मिक्सी में चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा कुल मिला के। तो बस भुट्टे को हम इस तरीके से दाने को कट कर लेंगे, निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा जड़ तक मत जाइएगा, इस तरीके से आपको निकालना है। देखिए जो वाइट वाइट से प्लास्टिक की तरह होते हैं ना, उसके चिपके हुए, वो हमें नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ दाने चाहिए। और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट दाने हैं, आपको मैं मैश करके दिखाती हूँ। मतलब आप ऐसे मैश करेंगे ना तो इसका जो पानी है ना वो निकल आएगा, जूस निकल आएगा। ऐसा ही दाना लेना है आपको इस रेसिपी के लिए। अब एक बाउल लेंगे और बाउल के अंदर हम सारा का सारा दाना डाल देंगे भुट्टे का। और अब इस भुट्टे के दाने को हमें थोड़ा सा ताकत लगाना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ताकत लगाकर इसे अच्छे से मैश कर लेना है हाथों की मदद से, जैसे मैं कर रही हूँ। इस तरीके से आप करेंगे ना तो बहुत ही आसानी से ये मैश हो जाएँगे और, और हल्की सी क्रश भी हो जाएँगे इस तरीके से, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा हरा मिर्च, यानी कि दो हरी मिर्च ली थी जिसे बारीक कट कर लिया था। आधी छोटी चम्मच करीबन हमने हमने अजवाइन लिया है, जिसे इस तरीके से रगड़ करके डालेंगे ना तो इसका असली वाला मतलब अच्छा वाला स्वाद है ना हमारे पकोड़े के अंदर आएगा और हमारे सेहत के लिए अच्छा होता ही है अजवाइन। और अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आप तीखा नहीं पसंद करते हैं तो आप लाल लाल मिर्च पाउडर स्किप भी कर सकते हैं, मतलब इसके बगैर भी बना सकते हैं। अब साथ ही में इसके अंदर हम डालने वाले हैं बेसन, क्योंकि बेसन से ही तो बाइंडिंग होगी और तभी तो पकोड़े बनेंगे। तो तीन चम्मच जो नॉर्मल खाने वाला चम्मच होता है ना, उसी चम्मच से तीन चम्मच मैंने बेसन ले लिया है। और अब इसे हमें बनाना है कुरकुरे, क्रिस्पी बनाना है, तो वो कैसे बनेंगे उसके लिए मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ एक चम्मच। तीन चम्मच बेसन के लिए एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है मैंने। और अब स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसके अंदर।
और अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से इकट्ठा करेंगे, यानी कि मतलब अच्छे से मैश करते हुए सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे बढ़िया तरीके से। पानी अभी इस समय हमें नहीं डालना है इसके अंदर, जब हमें ज़रूरत पड़ेगा तब हम इसके अंदर पानी थोड़ा सा ऐड करेंगे। तो बस इस तरीके से अच्छे से सारी चीज़ें एक दूसरे में मिक्स हो गई हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अभी टाइट लग रहा है तो अब मैं इसमें डेढ़ से दो चम्मच पानी डालूँगी। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, डेढ़ से दो चम्मच इनफ है और इस तरीके सा, इस तरीके का बैटर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा पतला या गाढ़ा नहीं चाहिए। तो चलिए फटाफट से फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पूरा मतलब तेल अच्छे से गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम हमें मध्यम रखना है, स्लो या हाई तो बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर आप हाई फ्लेम पे पकौड़े को फ्राई करेंगे, फ्राई नहीं, फ्राई फ्राई करेंगे ना तो ये ऊपर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे, जो कि खाने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं और सेहत के लिए भी बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। इसीलिए इसे मध्यम आँच यानी कि मीडियम फ्लेम पे आपको पकौड़ों को फ्राई कर लेना है। जितने एक बारी में पकौड़े इसके अंदर जा सकते हैं उतना मैंने डाल दिया है और अब इंतजार करेंगे इसका अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक। एक तरफ से पकौड़े जब पक गए हैं तो बिल्कुल तेल के ऊपर आ चुके थे, तो इसे मैं पलट दूँगी सारे पकौड़ों को और उसके बाद दूसरे साइड से भी इसे बढ़िया तरीके से हम पकने देते हैं, फ्राई होने देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पकोड़े ना हल्के से फूल भी गए हैं, अपने साइज से थोड़े से बड़े भी हो गए हैं और जैसे ही अच्छे से फ्राई हो जाएँगे तो बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा। इसको बहुत ज्यादा ब्राउन मत कीजिएगा, बस ये इनफ कलर है, क्योंकि जब आप इसे निकाल कर रखेंगे ना तो कलर ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और डार्क हो जाएगा। तो बस पकौड़ों को हम निकाल लेते हैं छन्नी की मदद से। कुछ सेकंड के लिए हम किनारे पे रहने देंगे ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है इसके अंदर वो निकल जाए, कढ़ाई में चले जाए। और उसके बाद इस गर्मा गर्म कॉर्न के पकोड़े को यानी कि मक्का भुट्टे के पकोड़े को हम रखते हैं प्लेट में। बाकी के जो पकोड़े हैं उसे भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे पकोड़ों को जो है फ्राई करके रेडी कर लिया है और इसे प्लेट में निकाल लिया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये खाने में फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा। अगर आपने एक बार इस भुट्टे के पकौड़ों को खा लिया ना और घर वालों को खिला दिया ना, तो हर मतलब जब भी ये सीजन में पकौड़ा आएगा ना तो आपके घर में ज़रूर से बनेगा, इतना ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो इसे बनाइए, खाइए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये रेसिपी। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for watching.